बस साथ रख जो शुद्ध है।
शुद्ध प्लस सिल्वर पान मसाला, सबकी जुबान पर मैं हूं।
hathras के सिकंदराराऊ में हुए भीषण हादसे के बाद साकार विश्व हरि भोले बाबा का नाम हर तरफ चर्चा में है। इसके साथ ही बिछवा में बना रामकुटीर आश्रम भी सुर्खियों में बना हुआ है। सुरक्षा के लिए भारी पुलिस बल की तैनाती, बाहर मीडिया कर्मियों का जमावड़ा, जितने मुंह उतनी बातें। कोई कह रहा है कि भोले बाबा आश्रम में ही रुके हैं तो कोई उनके ना होने का दावा कर रहा है। बाबा की मौजूदगी के इस रहस्य के बीच उनके आश्रम को भी रहस्यलोक का नाम दिया जा रहा है। कभी किसी को आश्रम से दूर बने खंडर में तहखाना दिखता है तो कभी सुरंगों की मनमानी कहानी प्रसारित की जाती है। लोगों में जिज्ञासा इसलिए भी है कि नौ बीघा में फैला ये आश्रम ऊंची दीवारों से घिरा है। बाहरी लोगों के प्रवेश पर सख्ती भी लोगों की बेचैनी बढ़ा रही है। आश्रम के अंदर दो भवन बने हैं। इनमें से एक है भोले बाबा का प्रवास स्थल, जो सभी सुविधाओं से परिपूर्ण बताया जाता है। जानकारी के अनुसार वर्ष दो हज़ार बीस से इक्कीस में अनुयायी मैनपुरी शहर निवासी विनोद बाबू आनंद ने अन्य भक्तों के साथ मिलकर इस आश्रम का निर्माण कराया था। तीन तरफ से बराबर भुजाओं वाला ये आश्रम दाईं ओर से तिकोना बना है। चारों तरफ बारह फीट ऊंची दीवार है। आश्रम का मुख्य द्वार भव्य और पच्चीस फीट ऊंचा है। गेट पर सुनहरे रंग का पेंट किया गया है। भोले बाबा जब भी आते हैं तो उनका काफिला इसी मुख्य द्वार से प्रवेश करता है। वहीं अनुयायियों और सेवादारों के आवागमन के लिए दाहिनी ओर एक दूसरा गेट लगा है। इसे पीले रंग से पेंट किया गया है। इसी गेट के बगल से चार हलनुमा कमरे बने हैं। इनमें ही सेवादार और अनुयायी ठहरते हैं। वह खुद ही यहाँ अपनी रसोई भी तैयार करते हैं। हर समय पच्चीस से तीस सेवादार आदि आश्रम में मौजूद रहते हैं। भोले बाबा के प्रवास के दौरान इनकी संख्या और बढ़ जाती है। आश्रम परिसर में बिल्कुल बीचों बीच एक आकर्षक पार्क बना हुआ है। इनमें चारों तरफ सजावटी पेड़ पौधे लगे हैं। इस पार्क का फर्श सुंदर रंगोली के डिजाइन में अलग-अलग रंग के पत्थरों से बना है। इसके चारों ओर लाल, हरे और पीले रंग के पत्थरों से वॉकवे बना हुआ है। इस पार्क के सामने बना है भोले बाबा का प्रवास स्थल। बताया गया कि प्रवास स्थल का मुख्य द्वार कांच का बना हुआ है। इसके अंदर चार कमरे बने हैं। एक अतिथि कक्ष भी बना हुआ है। यहाँ हर किसी को प्रवेश की अनुमति नहीं होती।
भोले बाबा का प्रवास हो ना हो, इस भवन की हर रोज फूलों से सजावट और साफ सफाई आदि की जाती है। इस भवन में सभी सुविधाएं भी मुहैया होने का दावा किया जा रहा है। राम कुटीर ट्रस्ट बनाने वाले विनोद बाबू आनंद ने बताया कि नारायण हरि किसी से कुछ नहीं लेते। वह प्रवास के दौरान भी जमीन पर ही सामान्य गद्दा बिछाकर सोते हैं। हादसे को लेकर उनके ऊपर निराधार आरोप लगाए जा रहे हैं। आश्रम को लेकर भी झूठी खबरें प्रचारित की जा रही हैं। वहीं बता दें आपको कि भोले बाबा की कथित चमत्कारी बूटी की चर्चाएं भी इन दिनों सबसे ज्यादा हैं। यह एक प्रकार का पेयजल है जो भंडारे में भोले बाबा के अनुयायियों को दिया जाता है। अनुयायी राजेश कुमार ने बताया कि भक्त इसे नींबू प्रसाद भी कहते हैं। इस प्रसाद को सत्संग में नहीं बांटा जाता है, ये भंडारे में मिलता है और भक्त खुद इसे तैयार करते हैं। इसमें नींबू, गिलोय, दालचीनी आदि सामग्री मिलाई जाती है। सत्संग या प्रवास के दौरान भोले बाबा किसी के यहाँ का पानी या भोजन नहीं करते। अनुयायियों के अनुसार उनके साथ एक अलग गाड़ी में राशन और पानी भी चलता है। जहां जाते हैं उनका ही उपयोग करते हैं। पानी उनके पैतृक धाम से मंगवाया जाता है। वहीं बात करें तो राम कुटीर आश्रम का निर्माण कराने वाले विनोद बाबू आनंद मैनपुरी शहर के शिवनगर के रहने वाले हैं। वह लंबे समय से भोले बाबा के अनुयायी हैं। उन्होंने बताया कि वर्ष दो हज़ार इक्कीस में उनके यहाँ शादी के पच्चीस वर्ष बाद बेटे का जन्म हुआ था। हालांकि उन्होंने इसके लिए कोई मन्नत आदि नहीं मांगी थी। इसके बाद भी उन्होंने राम कुटीर चैरिटेबल ट्रस्ट हरिनगर बिश्वा के नाम से ट्रस्ट का गठन किया। नौ बीघा जमीन खरीदी और वहां पर आश्रम का निर्माण कराया। आश्रम में प्रवास के लिए वे लंबे समय से भोले बाबा के अनुरोध कर रहे थे। इसके स्वीकार करने के बाद बाबा ने दस मई से आश्रम में प्रवास किया।